आप ये जो हमारे स्क्रीन पे फोटोस देख रहे हैं आज सोशल मीडिया पर यही फोटोस चाही हुई है जी हाँ आपको पता दे कि दिल्ली में स्याम स्टील का प्रोग्राम बहुत ही काम्याब रहा यहाँ पर इस प्रोग्राम को देखने के बाद लोगों को लगा कि ये कोई भोजपुरिया प्रोग्राम है यहाँ पर मनोस्तिवारी, रितेश पांडे और पावस्टार पवन सिंग ने जो गरदा उड़ाया कि उसके बाद सभी भोजपुरिया रंग में रंग है आपको यहाँ हम यह भी बता देते हैं कि सोनोसूद और पवन सिंग की ये फोटोज बहुत वाइरल हो रही हैं जिसके बाद काफी मीम्स भी तैयार हो गए हैं यहाँ पर ये लोग कह रहे हैं कि पावस्टार पवन सिंग सोनोसूद से भोजपुरी में काम करने के लिए कह रहे हैं भोजपुरी में आने के लिए कह रहे हैं और जवाब में सोनोसूद कह रहे हैं क्यों नहीं वैसे भाई पावस्टार पवन सिंग ने ठान ही लिया है कि उन्हें भोजपूरी में बड़े से बड़ा बॉलिवुड का स्टार लाना है तो फिर उसकी शुरुआत उन्होंने वैसे भी कर दी है अब अगर सोनु सूद भोजपुरी इंडस्ट्री में पवन सिंग के साथ आते हैं तो इसमें कौन सी बहुत बड़ी बात हो जाएगी यूकि पवन सिंग ने जो कहा है वो करकर दिखाया है भोजपुरी जगत की हट और मसालेदार गॉसिप के लिए में सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूल